दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कमला दास जी की जो पोएम है एन इंट्रोडक्शन, इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं और आज की वीडियो में मैं इन सभी क्वेश्चंस के आंसर देने की कोशिश करूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ से यहाँ से स्टार्ट है और ऊपर जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं या आपके रेनेसेंस से पूछे गए हैं, इनको मैं अगले वीडियो में इनके आंसर बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे वाले क्वेश्चन से। इसमें पूछा जा रहा है what is the pen name of Kamala Das, यानी कमला दास जी का पेन नेम क्या था। तो दोस्तों कमला दास जी का जो पेन नेम है वो माधवी कुट्टी है। तो यहाँ पर फर्स्ट जो ऑप्शन है माधवी कुट्टी, ये करेक्ट है। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा जा रहा है an introduction is compose in the confessional and, यानी ये जो पोएम है एंड इंट्रोडक्शन ये कन्फेशनल और इसमें से किस मोड में या वर्ड्स में लिखी गई है। तो दोस्तों ये पोएम लिखी गई है आपके कन्फेशनल और ऑटोबायोग्राफिकल मोड में। तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन करेक्ट है, ऑटोबायोग्राफिकल मोड, क्योंकि इसमें क्या है दोस्तों, कमला दास जी ने अपने बारे में बहुत ही खुलकर बताया है अपनी लाइफ के बारे में, और आगे चल के लास्ट स्टैंजा आते आते ये कमला दास जी बहुत सारी चीज़ें कन्फेस भी करती हैं। तो यहाँ पर ये जो पोएम है ये कन्फेशनल भी बन जाती है और एक ऑटोबायोग्राफिकल भी है। तो इसलिए यहाँ पर ये पोएम जो लिखी गई है ये कन्फेशनल और ऑटोबायोग्राफिकल मोड में लिखी गई है। और जो दोस्तों जो कमला दास जी हैं वो आपकी एक कन्फेशनल पोएटस भी हैं। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर इसी तरह से ये आपका पूछा जा रहा है। इसमें पूछा गया है कि beside English Kamala Das also wrote in, यानी कमला दास जी ने इंग्लिश के अलावा और किस में लिखा है। तो दोस्तों कमला दास जी ने इंग्लिश के अलावा मलयालम में भी लिखा है। तो ये वाला option last Malayalam is correct. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों इसमें पूछा जा रहा है कि Kamala Das is also known as, यानी कि कमला दास जी और किस नाम से जानी जाती हैं। तो दोस्तों अभी आपने देखा था कि कमला दास जी माधवी कुट्टी के नाम से भी जाना जाती हैं, ये इनका एक पेन नेम है। तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन बी वाला माधवी कुट्टी is correct. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों इसमें पूछा जा रहा है, इसमें पूछा गया है कि which politician is mentioned in the poem an introduction, यानी इस पोएम में किस पॉलिटिशियन यानी किस राजनेता के बारे में मेंशन किया गया है यानी जिक्र किया गया है। तो दोस्तों इस पोएम में जब आप पहले स्टैंजा को पढ़ेंगे तो पहले स्टैंजा में ही वो नेहरू जी के बारे में बताती हैं कि मैं इस तरह से वो उन्होंने लिखा है कि I don't know politics but I know the names of those in powers and can repeat them like days of week और, और नेम्स ऑफ मंथ्स। और फिर वो आगे लिखती हैं कि बिगनिंग विथ नेहरू, यानी कि I don't know politics, यानी कि मैं पॉलिटिक्स uh, के बारे में कुछ नहीं जानती। Means she is saying I am not interested in politics, मैं पॉलिटिक्स में मुझे इंटरेस्ट नहीं है, बट लेकिन I know the names, लेकिन मैं नेम्स जानती हूँ ऑफ those in powers, मतलब उन लोगों के नाम जानती हूँ जो पावर्स में रहे हैं, यानी जो पॉलिटिशियंस हैं उनके नाम जानती हूँ मैं। And can repeat them like days of week, और मैं उनके नाम जो हैं वो जो डेज ऑफ वीक है यानी दिनों के नाम है और जो महीनों के नाम है उनकी तरह बिल्कुल आसानी से आपको गिना सकती हूँ। And beginning with Nehru, Nehru ji से स्टार्ट करके। तो दोस्तों यहाँ पर वो बोलती हैं नेहरू जी से स्टार्ट करके उस समय में जितने भी पॉलिटिशियंस रहे हैं उनके नाम वो बिल्कुल आसानी से, जैसे कि दिनों के नाम और महीनों के नाम वो गिना सकती हैं, उसी तरह से बहुत ही आसानी से वो जितने भी पॉलिटिशियन हैं जो पावर्स में रहे हैं उनके नाम वो गिना सकती हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट स्टैंजा में ही लिखा है कि जो नेहरू जी हैं उनके बारे में, तो यहाँ पर जो जिक्र किया गया है जिस पॉलिटिशियन का वो नेहरू जी हैं, तो ऑप्शन ए is correct. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें लिखा है कि where was Kamala Das born, यानी कमला दास जी का जन्म कहाँ हुआ था। तो दोस्तों उनका जन्म हुआ था मालाबार में, तो लास्ट ऑप्शन मालाबार ये करेक्ट है। और इसमें लिखा है कि which bird is mentioned in the poem an introduction, यानी कि ये जो पोएम है एन इंट्रोडक्शन, इसमें किस बर्ड के बारे में जिक्र किया गया है। तो दोस्तों इसमें जिक्र किया गया है कौवे के बारे में, क्रो, ऑप्शन जो बी है ये करेक्ट है। दोस्तों आप ये पोएम जब पढ़ेंगे तो बीच में ही एक स्टैंजा में जिक्र किया गया है कि वो जो कमला दास जी हैं वो बोलती हैं इस तरह से कि जो क्रो है यानी जो कौवा है वो जिस तरह से काँव काँव करता है दोस्तों, और जिस तरह से जो शेर है वो दहाड़ता है, तो ये दोनों ये सारी चीज़ें जो करते हैं वो बिना किसी एफर्ट के करते हैं, मतलब इसमें किसी तरह का उनको एफर्ट नहीं करना पड़ता। जिस तरह से बिल्कुल आसानी से मतलब ये काँव काँव करते हैं और जो शेर है बिल्कुल आसानी से दहाड़ता है, उसी तरह से इन the same way मैं भी जो इंग्लिश है उसमें लिखती हूँ, आई राइट इन इंग्लिश। और वो लिख कहती हैं कि बिल्कुल मैं धारा प्रवाह लिखती हूँ और बिना किसी एफर्ट के लिखती हूँ, मीन्स I right fluently and effortlessly, मैं बिल्कुल ही एफर्ट के एफर्ट के बिना मैं लिख सकती हूँ। जैसे कि कौवे को काव काव करने के लिए बिल्कुल भी एफर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती, उसी तरह से मुझे भी इंग्लिश में लिखने के लिए किसी तरह की एफर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो यहाँ पर जो इस पोएम है, इस पोएम में Kamala Das जी क्रो के बारे में जिक्र करती हैं, जो बर्ड है क्रो, उसके बारे में जिक्र किया गया है। तो ये वाला ऑप्शन करेक्ट है दोस्तों। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें पूछा जा रहा है, इसमें पूछा गया है कि तो इसमें पूछा गया है कि people people advise her not to use, यानी जो पीपल हैं, जो लोग हैं, वो Kamala Das ji, her means Kamala Das ji को क्या चीज़ नहीं यूज़ करने की एडवाइस दे रहे हैं, यानी सलाह दे रहे हैं। तो दोस्तों Kamala Das जी को जो लोग हैं, जो उनके रिलेटिव्स हैं, जो फ्रेंड्स हैं, वो बार बार Kamala Das जी को सलाह देते रहें कि वो इंग्लिश में नहीं लिखें, यानी इंग्लिश का वो यूज़ ना करें। तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन करेक्ट है, इंग्लिश। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, इसमें पूछा गया है, इसमें पूछा गया है कि how many languages does Kamala Das knows. दोस्तों Kamala Das जी जो कितनी लैंग्वेजेस जानती हैं, तो दोस्तों वो थ्री लैंग्वेजेस जानती है। उन्होंने इस जो पोएम है इसमें बताया भी है कि वो कहती हैं कि I speak three languages and write in two and dream in one. वो कहती हैं कि मैं तीन लैंग्वेजेस बोल सकती हूँ, means she knows three languages. और फिर बोलती हैं कि मैं दो लैंग्वेजेस में लिख सकती हूँ एंड ड्रीम इन वन, यानी कि मैं एक भाषा में, एक लैंग्वेज में ड्रीम यानी सपने देख सकती हूँ, यानी देखती हूँ। तो यहाँ पर वो बताती हैं कि वो तीन भाषाएँ जानती हैं। तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन जो है third option C three is correct. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, इसमें पूछा जा रहा है कि an introduction is taken from poetic from the poetic collection named, यानी कि ये जो पोएम है एन इंट्रोडक्शन, ये Kamala Das जी की जो पोएटिक कलेक्शन है किस पोएटिक कलेक्शन से ली गई उसका नाम बताना हमें। तो दोस्तों ये जो पोएम है ये Kamala Das जी की पोएटिक जो कलेक्शन है उसका नाम है समर इन कैलकाटा। ये वाला ऑप्शन फर्स्ट वाला करेक्ट है, यानी समर इन कैलकाटा जो Kamala Das जी का जो पोएटिक कलेक्शन है समर इन कैलकाटा से ली गई है। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें पूछा जा रहा है कि an introduction is composed by, very easy question, आपको पता ही है कि ये Kamala Das जी के द्वारा कंपोज की गई है। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा जा रहा है I too call myself I, who is I here, यानी कि मैं भी अब अपने आप को मैं कहती हूँ। और यहाँ पर जो आई यूज़ किया गया है वो किसके लिए यूज़ किया गया है? तो दोस्तों Kamala Das जी अपने लिए यूज़ करती हैं आई। तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन सही है, फर्स्ट वाला, Kamala Das हरसेल्फ, यानी Kamala Das जी ने स्वयं के लिए ये आई यूज़ किया है इस पोएम में। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें पूछा गया है, इसमें हमें इनमें से कुछ भर, इनमें से जो ऑप्शन दिए गए इनमें से एक सही फिल करना है। तो इसमें पूछा जा रहा है कि I am dash I am saint, यानी कि I am, I am dash and I am saint, ये वाला ऑप्शन सही है दोस्तों, sinner, I am sinner and I am saint, यानी कि वो कह रही हैं इस पोएम में ही दोस्तों उन्होंने कहा है कि I am saint, I am sorry I am sinner and I am saint, यानी कि मैं, आ, मैं पापी हूँ। सिनर मतलब होता है पापी, और I am Saint मैं साधु हूँ, मैं संत हूँ। यहाँ पर वो बताती हैं, ये जो लाइन आपकी आई है ये आपकी लास्ट, लास्ट पैराग्राफ है शायद। आप देखिएगा पोएम में कि लास्ट पैराग्राफ में वो बोलती हैं ये सारी चीज़ें कि I am sinner and I am saint, यानी कि मैं क्या हूँ, मैं पापी हूँ, मैं संत हूँ। यहाँ पर इसका मतलब ये है कि मैंने क्या है कि सिनर का मतलब होता है पापी, यानी कि जो बहुत बुरे काम करता हो या जिसने बुरे काम किए हो या जिनमें बुरे व्यक्तियों के गुण हों। और सेंट का मतलब क्या होता है, जिसमें बहुत अच्छे अच्छे काम किए हों या जो लोगों की भलाई करता हो संत। तो वो यही चीज़ कह रही हैं कि मैं पापी भी हूँ और मैं संत भी हूँ, यानी मैंने बहुत अच्छे काम भी किए हैं और मेरे अंदर जो बुरे व्यक्ति हैं उनके भी गुण हैं, यानी मैं अच्छी भी हूँ मैं बुरी भी हूँ। तो ये चीज़ उनका कहने का मतलब है यहाँ पर। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसका आंसर आपको पता चल गया, सिनर है। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, इसमें पूछा जा रहा है कि in the poem an introduction how Kamala Das describe her married married life. तो दोस्तों ये जो पोएम है, इस पोएम में Kamala Das जी ने अपनी जो मैरिड लाइफ है वो उसको कैसे डिस्क्राइब किया है। तो दोस्तों इस पोएम में Kamala Das जी ने अपने मैरिड लाइफ के बारे में बहुत ही बहुत ही दुख प्रकट किया है, वो बहुत ही दुखी हैं अपनी मैरिड लाइफ से। तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन सही है, मिजरेबल, इसका मतलब होता है दुखी। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, तो इसमें पूछा जा रहा है कि for writing in which, sorry ये for writing in which language she has been opposed by relatives and friends, यानी कि for writing in which language. तो इसकी हिंदी ये है कि In which language, for writing in which language, यानी कि इन विच लैंग्वेज यानी किस भाषा में, फॉर राइटिंग यानी लिखने के लिए, शी हैज़ बीन अपोज्ड यानी कि उनका विरोध किया गया है, बाय, बाय मतलब द्वारा, उनके रिलेटिव्स मतलब उनके जो रिश्तेदार हैं और जो फ्रेंड्स हैं, यानी कि इन विच लैंग्वेज यानी किस भाषा में, फॉर राइटिंग यानी लिखने के लिए, शी हैज़ बीन यानी Kamala Das has been, Kamala Das ji को का विरोध किया गया है उनके, अ, जो रिलेटिव्स हैं यानी कि जो रिश्तेदार हैं और जो फ्रेंड हैं। तो दोस्तों उनको बहुत ज़्यादा उनका विरोध किया गया था, उनके जो रिश्तेदार थे, जो फ्रेंड्स थे और जो क्रिटिक्स हैं जो भी उनके घर पे विज़िट करते हैं, वो सभी उनको बार-बार, अ, उनका विरोध कर रहे थे, उनको कह रहे थे कि वो इंग्लिश में ना लिखे। तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन जो है इंग्लिश इज़ करेक्ट। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें पूछा जा रहा है कि which place is mentioned in the poem as her birth place, यानी कि इसकी हिंदी ये है कि which place यानी कि कौन सा प्लेस या कौन सा स्थान का जिक्र किया गया है इस पोएम में एज हर बर्थ प्लेस, उनके जन्म स्थान के, अ, रूप में। तो दोस्तों आप लोगों ने जब पढ़ा होगा ये, I am very sorry दोस्तों मैं इस पोएम को नहीं पढ़ा पाया हूँ अभी तक, लेकिन आप लोगों ने अगर पढ़ा होगा तो आप लोगों को पता होगा कि जो मेंशन प्लेस किया गया वो मालाबार के बारे में उन्होंने जिक्र किया है। उन्होंने बोला भी है कि, कि इसी तरह की फर्स्ट स्टैंजा आप देखेंगे तो फर्स्ट स्टैंजा में ही उन्होंने बोला है कि उन्होंने मतलब जिक्र किया मालाबार में कि मैं, मेरा जन्म मालाबार में हुआ है। वो बताती हैं इस तरह से कि I am Indian, मैं भारतीय हूँ, एंड, um, वेरी ब्राउन, और फिर इस तरह से बोलती हैं कि बॉर्न इन, uh, मालाबार, यानी मालाबार में मेरा जन्म हुआ है। यानी वो बोलते हैं कि I am Indian, मैं भारतीय हूँ, और वेरी ब्राउन यानी कि मेरा जो कलर है वो ब्राउन है। मीन्स she is saying कि, अ, जो, अ, उनका means she is of brownish complex, she is saying, and उनका जो जन्म हुआ है वो मालाबार में हुआ है। तो यहाँ पर उन्होंने जो जिक्र किया है इस पोएम में जिस प्लेस के बारे में as a, as a birth place यानी कि उनके जन्म स्थान के रूप में, उसका नाम है मालाबार। तो ऑप्शन ये वाला करेक्ट है, सी वाला मालाबार। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें लिखा है कि I speak dash languages, write in two and dream in one. ये तो आपको पता ही है दोस्तों, इसका आंसर थ्री उन्होंने बोला ही है इसमें कि I speak three languages and I, I write in two, यानी दो में लिखती हूँ मैं और ड्रीम एक में लिखती हूँ। तो ऑप्शन सी आपको पता ही होगा दोस्तों, ये बहुत ईजी क्वेश्चन है।
इसमें लिखा है कि ये दोस्तों हिंद स्वराज से है क्वेश्चन। तो दोस्तों इस तरह से ये जितने भी क्वेश्चन थे आगे मैंने इनके आंसर बता दिए। ये हिंद स्वराज का जो लिया गया क्वेश्चन है और ये वाले क्वेश्चन का भी आंसर मैं बता चुका हूँ। तो दोस्तों ये कुछ क्वेश्चन थे आपके Kamala Das जी की जो पोएम है एन इंट्रोडक्शन से। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।